हेलो एवरीवन, स्टार्ट करते हैं 5th class EVS के चैप्टर 22 से, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं, लाइक चैप्टर का नाम है on the move again. Dhanu's village. Today all the relatives have come to Dhanu's house to celebrate Dussehra. मतलब कि जितने भी रिलेटिव्स हैं वो सब, धनु नाम है, ठीक है, धनु के घर पे आ गए हैं, क्या सेलिब्रेट करने, क्या मनाने, दशहरा मनाने, ठीक है, दशहरा फेस्टिवल होता है ना, वो मनाने के लिए सभी के सब धनु के घर में आ गए हैं। They have come with their luggage in their bullock carts, यानी कि वो सारे के सारे आए हैं अपने लगेज के साथ, अपने सामान के साथ। और बुलक कार्ट होता है जैसे जो गाड़ी को बैल या फिर बैल खींचते हैं, मोस्टली गाड़ी खींचते हैं उनको बुल-, वैसे तो बैल ही होते हैं, बुलक कार्ट कहते हैं। Dhanu's father is the eldest in the family. जो धनु के पापा हैं वो घर में सबसे बड़े हैं, ठीक है, लाइक अगर उनके भाई बहन भी हैं तो सबसे बड़े वो हैं। So all the festivals are celebrated at their house, इसलिए जितने भी फेस्टिवल होते हैं वो उनके घर में सेलिब्रेट होते हैं। धनु's मदर यानी आई लिखा है, आई भी बोल देते हैं मदर को, the wife of mother's brother mami and the wife of father's brother kaki are busy making puran poli. अब ये जितने भी हैं, धनु की जो मम्मी है, ठीक है, मदर की ब्रदर की मतलब जो मामी है, मम्मी के भाई, ठीक है, उनकी वाइफ और वाइफ ऑफ फादर्स ब्रदर मतलब जो फादर की, अ, जो भाई हैं उनकी वाइफ, ये सारे के सारे पूरन पोली बनाने में लगे हुए हैं। पूरन पोली स्वीट मीठी रोटीज होती हैं जो, अ, जैगरी मतलब गुड़ से और ग्राम से बनाई जाती है, बेसन वगैरह से और बाकी चीज़ों से। तो पू-, वैसे तो अलग-अलग तरह से बनती है, बट ये उस स्वीट रोटीज को बनाने में लगे हुए हैं सबके सब। Along with this a spicy curry dish is also made. इसके साथ एक कड़ी डिश भी बन रही है, किसके साथ, मीठे के साथ, जो स्पाइसी मतलब थोड़ी नम, जो मिर्ची वाली हो। The day passes in laughing and chatting, but by evening everyone mood changes. The women and children begin to pack their luggage. मतलब पूरा दिन निकल गया हंसते हुए, बातें करते हुए, लेकिन इवनिंग में सबका मूड चेंज होने लग गया। जो वुमेन है और जो बच्चे हैं वो अपना लगेज पैक कर रहे हैं, ठीक है, वो पैक करने लग गए। The man sit down with the mukaddam agent who lends money for the meeting. The mukaddam, uh, mukaddam gives the detail of the loan taken by each family. अब क्या हुआ, जो आदमी है वो मुकदान के साथ बैठ गए। मुकदान कौन होता है? वो मुकदान होता है जो पैसे उधार देता है। फॉर एग्जाम्पल मुझे पैसे चाहिए तो मुझे मुकदान पैसे देगा और फिर मैं उसको जब वापस करूंगी थोड़ा सा ब्याज या जैसी भी चीज़ें, ब्याज मतलब एक्स्ट्रा पैसे ऐड करके वापस दूंगी। तो मुकदाम gives the detail of the loan taken by each family. Then the talks for the next few month begin. उसके बाद बातें शुरू हो गई किसके लिए, नेक्स्ट मंथ के लिए। The Mukaddam explains to the villagers in which area they would go for the next 6 month. Mukaddam explain करता है विलेजर्स को कि किस एरिया में वो जाएंगे नेक्स्ट मंथ के लिए, नेक्स्ट 6 मंथ के लिए, ठीक है।
The Mukadam explains to the villagers in which area they would go for the next 6 month, मतलब किस एरिया में वो लोग जाएंगे। He also give them some money as loan for their expenses, और वो उनको थोड़ी सी लोन, मतलब लोन के तौर पे पैसे भी देता है ताकि उनका खर्चा चल सके, गुजारा हो सके। Ever since Dhanu remembers this has been the routine, मतलब जब से धनु को याद है ये रूटीन रहा है। Families like Dhanu's work on the land of big farmers till Dussehra. अब देखो क्या लिखा है, फिर से देखो यहाँ पे लिखा है एवर सिंस धनु रिमेम्बर, जब से धनु को याद है ये क्या है, ये रूटीन रहा है। जैसे यहाँ पे ये देख रहे हो ना, ये मुकदान है, ठीक है। Families like Dhanu's work on the land of big farmers till Dussehra before the rainy season. तो जैसे जो धनु की फैमिली है उसमें जो फार्मर्स वगैरह हैं, जो मतलब उसके फैमिली के लोग हैं, वो बड़े फार्मर्स जो होते हैं जिनके पास बहुत पैसा होता है, बहुत लैंड होता है, उनके जो खेत होते हैं उन पे काम करते हैं दशहरा तक, मतलब रेनी सीजन के पहले तक। Many other families also work on such land. सिर्फ उन्हीं की फैमिली नहीं, क्योंकि बहुत बड़े-बड़े लैंड होते हैं तो बहुत सारे फार्मर्स दूसरों के लैंड पे वर्क करते हैं। They earn just enough money to keep them going through these months. अब इतना करने के बाद उन्हें इतना पैसा मिल जाता है कि उनका गुजारा हो सके। बहुत ज़्यादा तो नहीं मिलता, बट गुजारा होने लायक पैसा उनको मिल जाता है। But how to manage the remaining 6 month when there is no rain and no work in the field? उसने क्या बोला कि हमें रिमेनिंग 6 मंथ के लिए कैसे मैनेज करना है जबकि यहाँ पे कोई बारिश नहीं है, no work in the field. मतलब कि जब तक फील्ड पे काम कर रहे हैं, जब तक बारिश हो रही है तब तक तो गुजारा हो रहा है, बट जब ये सब खत्म हो जाएगा तो गुजारा कैसे होगा। So everyone borrows money from the Mukadam. To pay back this money they have to work for the Mukadam. अब, अब क्योंकि जब कोई खेत में काम नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा, तो उन्हें पैसे भी चाहिए, तो वो मुकदम के लिए काम करते हैं, ठीक है। अब क्या होता है, मुकदम क्या करता है, अ, वो उससे पैसे लेते हैं, मुकदम से पैसे लेते हैं, और उस पैसे को वापस देने के लिए ये ना कहाँ काम करते हैं, मुकदम के लिए काम करते हैं। मुकदम एक एजेंट है शुगर केन फैक्ट्री में, जो गन्ने की फैक्ट्रीज होती है ना, वहाँ पे एजेंट है। एजेंट का मतलब है बीच का एक जरिया, जो क्या करता है वो उनको शुगर केन की फील्ड में काम ढूंढवाने में हेल्प करता है। तो उसका भी फायदा हो, कुछ ना कुछ फायदा वो भी बीच में लेता है एक्स्ट्रा पैसे से, और इनको भी फायदा मिल जाता है क्योंकि इनको पैसे मिलते हैं, बट हाँ इनकी मेहनत पूरी जाती है। नाउ कुछ क्वेश्चंस हैं कि जो जितने भी फार्मर हैं धनु की विलेज में, क्या उनके खुद के लैंड है? नो, इट्स नॉट कंपलसरी, सब कुछ के पास होंगे, कुछ के पास नहीं होंगे। अब during what time of the year the Dhanu, Dhanu family get work in the village, during what time did they not have work? जब हमने देखा था कि रेनी सीजन से पहले, जो ये था ना रेनी सीजन तक, दशहरे से पहले तक उनके पास काम होता है, उसके बाद they don't have any work, कोई काम नहीं होता। Do you know of any family like Dhani who have to leave their villages for month in search of? बहुत लोग होते हैं शहरों में, बहुत लोग करने, काम करने के लिए आते हैं, उनको वहाँ पे काम नहीं मिलता, इसलिए तो वो शहरों में आके काम करते हैं।
If people in Dhanu's village did not leave the village in search of work, what difficulty would they face in their own village? For example, अगर वो काम नहीं करेंगे तो उनके खाने का बंदोबस्त, उनके रहने का, उनको जो और भी कितनी रिक्वायरमेंट होती है डेली की, वो पूरी नहीं हो पाएंगी। In Dhanu's village there can be no farming when there is no rain. Dhanu की विलेज में कोई फार्मिंग नहीं हो सकती जब यहाँ पे रेन नहीं होती, मतलब कि अगर बारिश नहीं है तो फार्मिंग भी नहीं होगी। Do you think farming can be done even without rain water? Rain water के बाद अगर नहीं है, बारिश नहीं हो रही तो भाई नहीं हो पाएगी। थोड़ा टाइम के लिए पानी स्टोर भी कर लेंगे तो लंबे टाइम के लिए वो काम नहीं चलेगा। हाँ देखो, अब यहाँ पे एक चीज़ है कि शुगर केन का फिर काम कैसे हो जाता है, मतलब कि शुगर केन अगर हम कह रहे हैं कि बच ये जो है फार्मर्स हैं, ये शुगर केन फैक्ट्री में वर्क करते हैं जब उनके खुद के लैंड पे कोई भी बारिश या कुछ पानी नहीं गिरता। Sugar cane farming can be done during those month when there is no rainfall. जब बारिश नहीं होती तब शुगर केन फार्मिंग हो जाती है। उसके बाद लिखा है कि बहुत सारे मेथड होते हैं सिंचाई के। There are many methods of irrigation in the farm like tubewell, canals, wheel for water lifting etcetera. मतलब क्या होता है, बहुत सारे तरीके हैं, ऐसा नहीं है कि डायरेक्टली, अ, पानी हमेशा लेना ही पड़ेगा, बट येस अगर डायरेक्टली पानी नहीं ले पा रहे हैं तो बहुत सारे और तरीके हैं, लेकिन वो कुछ टाइम के लिए काम करेंगे, परमानेंटली काम वो भी नहीं करेंगे। और बारिश से ही वो चीज़ें फिल जाती है, जैसे कैनल है या ट्यूबवेल है, ये पान-, बारिश के पानी से ही भरा जाता है, तो अगर बारिश नहीं हुई तो ये कैसे काम करेंगे, है ना। In the next few month Dhanu, his parents, his kaka, father's brother, मतलब अब वो ताऊ सबसे बड़े हैं उसके पापा, तो वो चाचा जी हो गए, तो उसके पेरेंट्स, उसके चाचा और उनके दो बच्चे बड़े, मामा मामी और उनके दो daughter and forty fifty other family from the village will stay away from home. ये सब लोग अब कुछ महीने के लिए घर से दूर रहेंगे। In this six months Dhanu and many children like him will not be able to go to school. और इन छः महीनों में धनु और उसके जो मतलब और भी जो बच्चे हैं वो स्कूल नहीं जा पाएंगे क्योंकि वो अपनी जगह शिफ्ट कर चुके हैं, अब कुछ टाइम के लिए उन्हें कहीं और रहना है। Dhanu's old grandmother aunt who can not see and two month old cousin sister would stay back in the village. मतलब धनु की बूढ़ी ग्रैंड मदर जो मतलब उसकी दादी हैं और आंट जो देख नहीं सकती वो, वो और एक छोटी है दो मंथ की कजन सिस्टर है, वो भी विलेज में रहेगी, वो वहाँ उनके साथ नहीं जाएंगी। In other homes too and old and the ill people stay behind. बाकी घरों में भी क्या होता है, जो बीमार होते हैं, बूढ़े लोग होते हैं, वो साथ में नहीं जाते, वो वहीं विलेज में रुकते हैं। Dhanu misses his grandmother a lot. Dhanu अपनी दादी को बहुत मिस करता है। Dhanu always keep wondering who will take care of his grandmother, but what can Dhanu do. Dhanu को हमेशा टेंशन होती है कि उसकी ग्रैंड मदर की कौन देखभाल करेगा, कौन उनका ध्यान रखेगा, बट उनके पास कोई चारा नहीं है क्योंकि वो बूढ़ी है तो वो उनके साथ नहीं जा सकती और अब उन्हें गांव में ही रुकना पड़ेगा।
देखो यहाँ पे लिखा है क्वेश्चन में कि कई सारे लोग तो जाते हैं विलेज से बाहर दूर कि वो मतलब काम करने के लिए, बट कई सारे लोग they stay back in the village. ऐसा क्यों, मतलब वो विलेज में क्यों रहते हैं? Because they are not able to work, they, they are very old, और अगर बीमार है तो उनको काम पे बहुत घर से दूर नहीं ले जाया जा सकता, ठीक है। आ, अब यहाँ पे क्वेश्चन एक दो और हैं। When Dhanu and other children leave the village for six month what happen in the village school. जब वो चले जाते हैं तो उस टाइम पे वो स्कूल अटेंड नहीं करते तो पढ़ाई कम ही होती है वहाँ पे, क्योंकि बहुत सारे बच्चे, उनके अलावा और भी बहुत सारे बच्चे हैं जो नहीं जा पाते। हाँ, what arrangements are made at your home, मतलब आप ये सोच सकते हो कि अगर घर पे कोई बीमार है या कुछ भी है तो क्या अरेंजमेंट्स कर सक होते हैं उनका ध्यान रखने के लिए, ठीक है, अगर कोई घर पे रहते हैं या फिर कोई ठीक नहीं होते तो। Now after Dussehra the caravan of this family would now settle near the sugarcane field and sugar factories. Dussehra तक तो सब ठीक था, उसके बाद अब ये लोग बाहर मूव ऑन कर गए थे, तो अब ये शुगर केन फील्ड जो है या शुगर फैक्ट्री जो है वहाँ पे सेटल डाउन हो जाएँगे। For six month they would stay in their huts made of dry sugar cane and its leaves. मतलब कि क्योंकि अब ये इनका कोई परमानेंट घर तो है नहीं और कहीं भी इनको भेज देते हैं, तो ये झुग्गी झोपड़ी जो होती है ना उनमें रहेंगे जो कि ड्राई शुगर केन, क्योंकि वो एरिया शुगर केन वाला है, तो ऐसे एरिया में रहेंगे जहाँ पे ड्राई शुगर केन होते हैं या उसकी पत्तियाँ होती हैं। The man will get up early in the morning and go to cut sugar cane in the field. जो आदमी है वो क्या करेंगे, सुबह जल्दी उठेंगे और उसके बाद वो शुगर केन की फील्ड में जाएँगे। तो women and children tie the bundles of sugar cane. जो वुमेन है और चिल्ड्रन है वो शुगर केन के बंडल्स को बांधेंगे, वो भी हेल्प करवाएँगे, ठीक है। मैन तो जाते ही हैं कि वो कट करने के लिए शुगर केन को, वुमेन और चिल्ड्रन शुगर केन के बंडल्स बांधते हैं। Then the bundles are taken to the sugar factory. उसके बाद ये बंडल ले जाए जाते हैं कहाँ पे, शुगर फैक्ट्री में। Dhanu often goes with his father. जो धनु होता है वो अपने फादर के साथ जाता है mostly. Some time they spend nights outside the factory on bullock cart. कई बार वो क्या करते हैं, वो फैक्ट्री के बाहर जो, अ, क्या कहते हैं बुलक कार्ट है वहीं पे अपनी रात बिता देते हैं। There Dhanu plays the bullocks and wanders around. तो वो क्या करता है, जो बुलक्स होती हैं, जो भैंसें होती हैं या जो ब-, अ, बुल होते हैं, मतलब वो बुलक होती हैं, उनके साथ खेलता है, ठीक है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट पे आगे बढ़ते हैं। At the factory, Dhanu's father get the sugarcane weight and take a receipt, uh, and note to say how much sugarcane they have given. They show their receipt to the agent who then keep an account of their loan. Now होता क्या है, फैक्ट्री में धनु के पापा क्या करते हैं, शुगर केन को वे करा लेते हैं, मतलब वजन नाप लेते हैं और एक रिसीप्ट ले लेते हैं, रिसीट ले लेते हैं, नॉट रिसीप्ट, रिसीट ले लेते हैं, जिसमें ये लिखा होता है कि शुगर केन कितनी वो दे चुके हैं, मतलब अगर उन्होंने कट करके शुगर केन दी है तो कितनी शुगर केन वो दे चुके हैं, उसकी एक रिसीट दे देते हैं।
They show this receipt to the agent who then keeps an account of their loan. अब होता क्या है, ये रिसीट किसको दिखाते हैं, ये उस एजेंट को दिखाते हैं जो उनके अकाउंट, जो लोन है, मतलब उन्होंने कितना पैसा लिया उसका ध्यान रखता है कि कितना लिया है कितना दिया है। The agent also give them some money for the next week expenses. जो एजेंट है वो भी क्या करता है, उनको पैसे देता है ताकि वो अगले हफ्ते का खर्चा चला सके, नेक्स्ट वीक एक्सपेंसेस मतलब अगले हफ्ते का ध्यान रख सके। Then Dhanu's aai and mami take the children to the nearby village market to buy atta and oil for the next week. उसके बाद क्या होता है, धनु की जो आई है, ठीक है, धनुज आई एंड मामी दोनों के दोनों क्या करते हैं, चिल्ड्रन को मार्केट ले जाते हैं ताकि वो आटा खरीद सके और ऑयल खरीद सके नेक्स्ट वीक के लिए, ठीक है। मतलब ये तरीका बता रहे हैं कैसे वो अपना गुजारा करते हैं। समटाइम्स मामी बाय लड्डूज और some sweet for the children. कभी कभार मामी बच्चों के लिए लड्डू ले आती हैं या मिठाई ले आती हैं। She also buy pencil and eraser and a notebook for Dhanu. तो वो क्या करती हैं, वो उनके लिए कभी कभार नोटबुक, पेंसिल, इरेजर ये सब भी खरीद लेती हैं। After all he is mami's favourite, ठीक है, क्योंकि वो मामी का बहुत ही फेवरेट है धनु, तो उसके लिए भी ये सब चीज़ें ले लेती हैं। But Dhanu won't be using these for six month. भले ही उन्होंने नोटबुक और पेंसिल सब कुछ ले लिया हो, पर धनु छः महीने तक इसको यूज़ नहीं कर पाएगा बिकॉज वो स्कूल नहीं जा पाएगा। Mami wants Dhanu to study and become somebody in life. She does not want Dhanu to move around with his family like this. Mama and Mami, Mam, Mami tell Dhanu's parent, next time when we will leave our village after Dashera, we will leave Dhanu with his dadi and chachi. तो बेसिकली मामी क्या चाहती हैं कि धनु ढंग से पढ़ाई करे और वो कुछ बने लाइफ में, वो उनकी तरह जैसे वो लोग उनकी family time to time move करते रहते हैं खाने की तलाश में, काम की तलाश में, उसको ये ना करना पड़े। और दूसरी चीज़, मतलब वो बोलती हैं उसकी मम्मी को, धनु के पेरेंट्स को उसकी मामी बोलती हैं कि नेक्स्ट टाइम जब हम जाएंगे हम धनु को भी वहीं पे छोड़ देंगे विलेज में दादी और चाची के साथ, ठीक है। He will go to school like other children in the village. वो भी स्कूल जाएगा बाकी बच्चों की तरह। He should continue his studies. उसको अपनी कंटी-, जो स्टडीज है उसको कंटिन्यू रखना चाहिए। He should study further and become somebody. मतलब पढ़ाई करके कुछ अच्छा इंसान बनना चाहिए। अच्छे तो सब हैं बट एज इन जिनको परेशान ना होना पड़े खाने के लिए, जिनको हर चीज़ काम अच्छे से मिल जाए, तो ये सारी चीज़ें करनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद ये कुछ क्वेश्चन है, जस्ट अ मिनट, और ये चैप्टर ख़त्म है। आ, ये है why does mami wish that Dhanu should go to school for the whole year and study. मामी की ये विश इसलिए है ताकि वो उसको इधर उधर उनकी तरह ना भटकना पड़े और वो अच्छे से सेटल हो जाए, अच्छे से काम करके वो समझदार हो जाए और उसका जीवन जो है वो आराम से चले।
और जब आप बहुत टाइम तक स्कूल नहीं जा पाते तो बड़े होके बहुत मुश्किल हो जाता है अच्छी जॉब लेना, अच्छी जगह सेटल होना। तो जब हम ढंग से पढ़ाई करते हैं, ढंग से काम करते हैं, तो क्या होता है, ढंग से मतलब स्कूल जाते हैं तो हम कुछ सीखते हैं, और जब सीखते हैं तो काम हम अच्छे से ढूंढ पाते हैं। तो ये चीज़ों की वजह से मामी चाहती हैं कि जो धनु है वो क्या करे, अच्छे से घर पे रहे और पढ़ाई करे। ठीक है, तो ये इसलिए चैप्टर का नाम ऑन the move again लिखा है, because they these people इनको काम की तलाश में फॉर वर्क या जिस भी चीज़ की वजह से इधर से उधर ट्रैवल करना पड़ता है। अब होता क्या है कि अब अगर इनको कुछ महीने के लिए काम मिलता है, कुछ महीने के लिए नहीं मिलता, तो कई बार ये भी हो जाता है कि भूखे रहना पड़ता है। बट चैप्टर का नाम ऑन the move again इसलिए because they have to move continuously in search of work, in search of food, जिस जिसे भी कह सकते हो, मतलब क्योंकि उनको खाने रोटी के लिए तो जा रहे हैं वो वहाँ, ताकि अपना जीवन अच्छे से निकाल पाए। ठीक है, तो इसलिए इस चैप्टर का नाम है on the move again. And आपने इस चैप्टर से काफ़ी कुछ सीखा होगा, बट ये चैप्टर ये भी सिखाता है कि थोड़ा सा हमें पढ़ाई पे, जो लोग प्रिविलेज्ड हैं ऑलरेडी, मतलब जिनके पास सब कुछ है, जिनके पास कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो पढ़ाई कर पाते हैं, जिनके पास सारी फैसिलिटीज़ हैं, उनको खुद मेहनत करनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको ये सारी फैसिलिटीज़ नहीं मिल रही हैं। ठीक है, तो इस चैप्टर के बाद आप क्या कर सकते हैं, 5th class EVS की प्लेलिस्ट बनी हुई है मेरे चैनल पे, वहाँ जाके देखिए, वहाँ पे आपको बहुत सारी वीडियोस मिलेंगी जो इस 5th class EVS की हैं और वो सारी मैंने कवर करी है। Thank you so much.